दोस्तों, रात को अगर हम अच्छे से नहीं सो पाते हैं, रात जागकर काटते हैं तो इसका असर हमें अगले दिन देखने को मिलता है। शरीर में हमेशा सुस्ती छाई रहती है, शरीर में एनर्जी नहीं रहती, कोई भी काम करने का मन नहीं लगता, आलस आता है, आंखों में पानी आने लगता है, मन चिड़चिड़ा रहता है, डाइजेशन अच्छे से नहीं होता और पूरा दिन अनहेल्दी फील होता है। और नींद ना आने के कई कारण हो सकते हैं। तनाव हो सकता है, काम का प्रेशर हो सकता है, रात रात भर मोबाइल पे बिजी रहते हैं, उसकी आदत के कारण भी नींद नहीं आ सकती है और कई कारण हो सकते हैं नींद ना आने के। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बेहद ही खास है। अगर आपको रात को नींद नहीं आती है, अनिंद्रा की समस्या हो गई है या फिर सोने के लिए आपको नींद की दवाई खानी पड़ती है, तो आज मैं जो आपको उपाय बताने वाला हूं दोस्तों, इस उपाय को मात्र आपको तीन दिन फॉलो करना है। तीन दिन के अंदर अंदर आपको ये नींद ना आने की जो समस्या है वो जड़ से खत्म हो जाएगी और आपको बेहद फायदा मिलेगा। नींद के अलावा दोस्तों, ये जो रेमेडी आपको बताने वाला ये पौष्टिक से भरपूर है, आपके पूरे शरीर को हेल्दी बना रखेंगे। तो आइए जानते हैं इस उपाय को तैयार कैसे करना है, कौन-कौन सी चीजों की आवश्यकता होगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, इस उपाय को बनाने के लिए आपको लेनी है khaskhas, जिसे poppy seeds भी कहते हैं। khaskhas दो प्रकार का आता है, एक सफेद khaskhas होती है, एक काली khaskhas होती है। तो यहाँ पर आपको सफेद khaskhas का इस्तेमाल करना है। khaskhas आपको किसी भी आसपास के मसाले के शॉप पर या फिर किराने की दुकान में मिल जाएगी, बहुत ही आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, इसके गुणों की बात की जाए तो आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में बताया गया है कि khaskhas नींद लाने का बेहतरीन आयुर्वेदिक दवा की तरह काम करती है। कई आयुर्वेदिक दवाइयों में भी नींद लाने के लिए khaskhas का इस्तेमाल किया जाता है और हमारे बड़े बुजुर्ग जो थे वो कई बीमारियों के लिए khaskhas का इस्तेमाल किया करते थे। khaskhas के वैसे बहुत से फायदे हैं, कमर में दर्द हो, जोड़ों में दर्द हो या फिर दिल से संबंधित कोई रोग हो, मांसपेशियां कमजोर हो गई हो, उसके लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन आज भी जो मैं आपको रेमेडी बताने वाला हूं यह है नींद लाने के लिए। तो चलिए जानते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करना है। khaskhas के अलावा हम यहाँ पर दूसरी चीज जो लेंगे वो है बादाम, यानी कि आलमंड। बादाम दोस्तों सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, ये तो आप जानते ही हो। बादाम खाने से मसल्स को आराम मिलता है। बादाम में ट्रिप्टोफैन भी होता है, जिसके चलते नींद न आने की समस्या को आसानी से दूर किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम सिर्फ दो औषधियों का इस्तेमाल करेंगे, दो चीजों का इस्तेमाल करेंगे, khaskhas और बादाम। तो चलिए जानते हैं इसका सेवन कब कैसे करना है, सारी ही चीजें डिटेल में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को देखिए ध्यान से बिना स्किप किए। यहाँ पर आपको क्या करना है, khaskhas को पानी में भिगो कर रख देना है। इसको अगर आप रात को पानी में भिगो कर रख देंगे ना, तो सुबह आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसको अगर आप सुबह भिगो कर रख देंगे तो शाम को इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको इस्तेमाल करना होगा, इससे जो नींद की समस्या है ना, वो जड़ से आपकी खत्म हो जाएगी। तो आप क्या कीजिए, एक साथ तीन से चार दिनों के लिए भिगो कर रख दीजिए। यहाँ पर मैं एक साथ तीन से चार दिनों के लिए खसखस भिगो कर रख रहा हूँ। इतनी मात्रा में मैंने पानी डाल दी है और इसे हम रात भर के लिए छोड़ देंगे। इसके अलावा जो बादाम है ना, बादाम को भी हम भिगो कर रात भर के लिए छोड़ देंगे। चलिए, भिगो देने के बाद आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना हो जानते हैं। सुबह आप देखेंगे तो खसखस और बादाम जो है अच्छे से फूल गए होंगे। तो आपको क्या करना है, खसखस को पानी सहित ग्राइंडर जार में डालना है और इसे ग्राइंड कर लेना है। इसमें आप थोड़ी सी मात्रा में पानी और ऐड कर लीजिएगा तो ये अच्छे से पीसा जाएगा। ग्राइंड करने के बाद इसे किसी कटोरी में निकाल लीजिए और इसे फ्रिज में स्टोर करके रख दीजिए। देखिए आपका आराम से पांच से छह दिन तक चल जाएगा। इसे फ्रिज में स्टोर करके जब भी आपको जरूरत पड़े डेढ़ से दो चम्मच लीजिए और इसका इस्तेमाल कीजिए। अब आप सोचेंगे, आपके मन में सवाल आएगा कि भाई क्या इस गर्मी के मौसम में खसखस और बादाम का सेवन कर सकते हैं? आपको बता दूं कि खसखस की जो तासीर होती है वो ठंडी होती है, तो गर्मी के मौसम में बेफिक्र होकर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इससे आपके पेट में ठंडक भी बनी रहेगी, शरीर का तापमान भी नहीं बढ़ेगा और आपको इससे नींद भी बहुत अच्छी आएगी। खसखस में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपको गहरी नींद लाते हैं, अनिंद्रा की समस्या से छुटकारा दिलाते हैं। अब दूसरी चीज हम इस्तेमाल कर रहे हैं वह है बादाम। बादाम की तासीर गर्म होती है, लेकिन इसे रात भर भिगो देंगे ना तो भिगो देने के बाद इसकी तासीर जो है ना नॉर्मल हो जाती है। तो बादाम का इस्तेमाल आप गर्मी में भिगो कर कर सकते हो। अब क्या करना है, आपको यहाँ पर एक गिलास दूध लेना है। दूध आप गाय का लीजिएगा। अगर आपके शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ है, आप चाहते हो कि मोटापा ना बढ़े, तो आप यहाँ पर बगैर क्रीम वाला दूध लीजिएगा। आप सबसे पहले दूध को गर्म कर लीजिएगा। गर्म करने के बाद जो मलाई बनती है ना दूध के ऊपर, उसे निकाल लीजिएगा और बगैर मलाई वाला दूध इस्तेमाल कीजिएगा। यहाँ पर मैं बगैर मलाई वाला दूध इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आप काफ़ी दुबले पतले हैं, कमज़ोर हैं, आप चाहते हो अपना वजन बढ़ाना, तो आप यहाँ पर मलाई वाला दूध इस्तेमाल कर सकते हो। आपको दूध लेना है एक गिलास और इसमें ऐड कर देना है डेढ़ से दो चम्मच की मात्रा में जो हमने खसखस का पेस्ट बनाया था ना, इस पेस्ट को दूध में ऐड करना है। लेकिन जब दूध गर्म हो जाए तभी इसमें डालिएगा। दूध में खसखस डाल देने के बाद आपको डालने हैं बादाम। चार से पांच बादाम लेने हैं, छील लेने हैं और इसे कूट लेना है। आपके पास इस तरह का मसाला कूटने वाला हो ना घर पे, तो कूट लीजिएगा और कूट कर बादाम इसमें ऐड कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, खसखस के साथ अगर आप बादाम खाते हो ना तो इससे आपको बहुत से फायदे मिलते हैं। जैसे आपको अगर पूरे दिन थकान रहती हो शरीर में, शरीर में कहीं भी दर्द करता हो, घुटने कमजोर हो गए हों, मांसपेशियां कमजोर हो गई हों, तो उसमें भी ये फायदा करेगा। आपके पूरे शरीर की हेल्थ का ये ख्याल रखेगा, आपको हेल्दी बनाए रखेगा। आप इसे लोगे तो आप एनर्जेटिक फील करोगे अंदर से। अब क्या करना है, इस दूध को अच्छे से चार से पांच मिनट तक गर्म कर लेना है, उबाल लेना है। बहुत देर तक इसे नहीं उबालना है और बीच बीच में इसे चम्मच से चलाते रहें, क्योंकि इसमें से हमने जो खसखस पीस कर डाली है उसको अच्छे से चलाते रहेंगे तो ये तले में चिपकेगी नहीं।
तो इस तरीके से हमें बॉयल कर लेनी है। दूसरा कि आपको जब भी नींद ना आने की समस्या हो ना, ऐसा फील हो कि भाई नींद नहीं आ रही है, तो आप इस तरह से दूध बनाकर कभी भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो जब भी आपको अनिंद्रा की समस्या हो ना, तो लगातार तीन दिन बनाकर आप इसे कभी भी पी सकते हो, क्योंकि ये नेचुरल चीज है और जितनी भी अच्छी नेचुरल चीजें होती हैं ना, उसकी हमें लत नहीं लगनी चाहिए। तो सिर्फ तीन दिन आपको लेना है और जब भी आपको अनिंद्रा की समस्या हो तब कभी भी आप इसे ले सकते हैं। अब इसमें क्या करना है, मिठास के लिए डाल देंगे मिश्री। यहाँ पर आपको सिर्फ मिश्री का इस्तेमाल करना है, क्योंकि मिश्री की तासीर भी ठंडी होती है और गर्मी के मौसम में आपको ये फायदे भी देता है। इसे उबाल लेने के बाद देखिए बहुत अच्छा सा दूध हमारा तैयार हो गया। khaskhas बादाम का दूध बहुत ही स्वादिष्ट होता है दोस्तों और हमारे पूरे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसे आप गिलास में ढाल लीजिए। इसका सेवन आपको गुनगुना ही करना है और रात को जब भी आप डिनर कर लो, खाना खा लो, खाना खाने के आधे से एक घंटे के बाद इस दूध को सिप सिप करके आराम से पी जाना है और ऊपर से एक कप गुनगुना पानी पी लेना है। पानी पीने के बाद आप दस मिनट वॉक कर लीजिए, उसके बाद आप सो जाइए। सोने से पहले ध्यान रखिएगा, आपको एक गिलास पानी पीकर सोना है। दोस्तों इससे आपको इतनी गजब की नींद आएगी ना, इतनी गहरी नींद आएगी कि आप दवाइयां भूल जाओगे। बगैर दवाई की नींद लाने के लिए बहुत ही जबरदस्त औषधि है ये। आप इसका इस्तेमाल एक बार जरूर करना। इसे पीने के बाद जब आप सुबह उठोगे तो तरोताजा फील करोगे, एनर्जेटिक फील करोगे, आपके शरीर में थकान महसूस नहीं होगी, आपकी नींद पूरी हो जाएगी। तो इसका इस्तेमाल आप इस गर्मी का मौसम में कर सकते हो, आप चाहो तो हर मौसम में इसका इस्तेमाल कर सकते हो, कोई नुकसान नहीं होता है। हाँ, लेकिन बच्चों को इसे नहीं देना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। पंद्रह साल से छोटे बच्चों को इस रेमेडी को नहीं देना है। अगर देना चाहो तो यहाँ पर khaskhas का इस्तेमाल बहुत ही कम मात्रा में कीजिएगा, क्योंकि khaskhas के अंदर ऐसे तत्व होते हैं जो नींद लाने का काम करते हैं और अगर आप लगातार इसे लेने लग जाओगे ना तो आपको इसकी आदत भी हो जाएगी। इसलिए मैं कहता हूं इसे तीन दिन लगातार लेना, उसके बाद कुछ दिन गैप देना, फिर वापस से इसे कभी भी ले सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कर देना और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाना। धन्यवाद।